वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट जिसकी भारतिय रेल ने की है पहल? अब रेल जूडेगी देश को कला से, स्थानिय व्यापार को आत्म निर्वर्ता से. बजट 2022-23 में रेलवे स्टेशनों पर वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट स्कीम की घुशना की गई, जिसका मुख्य उद्देश स्थानिय उत्पादों को प्रोड़साहत, एवं वोकल फॉल लोकल को बढ़ावा देना है, इससे स्थानिय व्यापार में बढ़ुत तरी होगी, और साथ ही देश की अलग-अलग स्थानिय कला को भी संपूर्ण देश दुनिया तक पहुचने में मदद मिलेगी, इस योजना के तहद स्थानिय उत्पाद, एवं व्यापार को प्रोड़साहन देने के क्रम में, मध्यप्रदेश हैंडी क्राफ्ट एवं हद करगा विकास निगम भुपाल द्वारा, भुपाल स्टेशन के प्लैटफॉर्म नंबर एक पर स्थानिय उत्पाद जरी जर्दोजी क्राफ्ट का स्टॉल लगाया गया है, जिससे स्थानिय उत्पादों को प्रोड़साहन बिलेगा, मेरी जरी जर्दोजी का स्टॉल लगा हुआ है, वहाँ पर रेलबे विबाग की तरफ से जो के बहुत अच्छा चल रहा है, लोग आ रहे हैं, देख रहे हैं, खरीद भी रहे हैं, बहुत जादा हाईलाइट हो रहा है बिखने के बाद तो, और सभी जगा मालू हो रहा है। जरी जर्दोजी कढ़ाई की एक शेली है, जो की बारवी शताबदी में मध्य एशिया से भारत में आई थी। वेलवेट, ब्रोकेड और सिल्क पर बने जरी जर्दोजी में सिल्वर और गोल्डन थ्रेट्स, बीड्स और स्पैंगल्स का स्तमाल किया जाता है। इसे बनाने के लिए कपड़े की एक फ्रेम में लगा कर स्टैंसिल एवं डोरी की सहता से धातू के धागों को बुना जाता है। यात्री इस स्टॉल का पूर्ण लाब उठा रहे हैं। और अपरेल मई 2022 में ही भूपाल स्टेशन पर साथ हजार रुपे से अधिक की बिक्री हुई है। साथी यात्री भी रेल्वे की इस योजना की बहुत सराहना करते नजर आ रहे हैं। मैं आज लखनों से भूपाल आई हूँ और भूपाल एक बहुत ही अच्छी सिटी है। मैं कई बार आई हूँ बट इस टाइम मैंने भूपाल स्टेशन पर ये स्चॉल पहली बार देखा है जो अट्रेक्शन का प्लेस बना हुआ है। भारतिय रेल की ये अनूठी पहल, रेल यात्रियों तथा आम नागरिकों के द्वारा काफी सराई जा रही है। जिससे रेल प्रशासन का ये उद्देश ये पून होता नजर आ रहा है। बविश्य में भी पशे मध्य रेल वन स्टेशन वन प्राड़क का दायरा और अधिक बढ़ाएगा।